Bollywood stars को कई बार खुलेआम स्मोक करते देखा गया है। ज़्यादातर बॉलीवुड स्टार्स स्मोक करते हैं, कई ऐसा छुपकर करते हैं तो कई खुलेआम। कईयों ने अपनी इस चेन स्मोकिंग की आदत पर रोक लगा ली तो कई नहीं लगा पाए। आज ऐसे कुछ बॉलीवुड स्टार्स के बारे में हम बात करेंगे जिन्होंने अपनी इस आदत पर वक्त रहते काबू पाया है। बॉलीवुड के दबंग खान Salman Khan एक वक्त पर चेन स्मोकर थे, लेकिन एक नर्व के डिसीज की वजह से उन्हें इस हैबिट को छोड़ना पड़ा। सिर्फ Salman Khan ही नहीं, आमिर खान भी कई ज़्यादा स्मोक करते थे, पर अपने बच्चों के लिए आमिर ने इस आदत को छोड़ा। कहा जाता है कि आमिर के बच्चे लगातार उन पर स्मोकिंग छोड़ने का प्रेशर बनाए रखते थे। चॉकलेट बॉय ranbir kapoor को भी कई बुरी आदतें थी, जिनमें से एक है स्मोकिंग। रणबीर को दिन में 25 से 30 सिगरेट पीने की आदत थी, जिस पर उनकी जिंदगी में आए कई लोगों ने रोक लगाने की कोशिश की, पर फिर फाइनली उन्हें खुद रियलाइजेशन हुआ और साथ ही उनकी मॉम नीतू कपूर के सपोर्ट से वो इस आदत पर धीरे धीरे काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं। सिंगर विशाल ददलानी को सिगरेट पीने का बहुत बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ा। जी हाँ, एक सिंगर के लिए उसकी आवाज़ सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है और बहुत ज़्यादा स्मोकिंग की वजह से विशाल की आवाज़ बिल्कुल ख़राब हो गई। यही वापस पाने के लिए विशाल ने स्मोकिंग छोड़ी। फरदीन खान को भी कई बुरी आदतें थी, जिसकी वजह से वो काफ़ी अनफिट हो गए। अपने पिता के जाने के बाद फरदीन को ये आदत लगी। कई कोशिशों के बाद फरदीन ने इस बुरी आदत पर जीत पाई। तो ये थी ऐसे कुछ एक्टर्स की लिस्ट जिन्होंने स्मोकिंग छोड़कर अपनी लाइफ को एक फ्रेश स्टार्ट दिया।
Now buy Sheikh Chilli's official merchandise only on the Souled Store. Coffee mugs, cool and funky t-shirts. Use code TSSLOTPOT15 to get flat 15% off on Sheikh Chilli merchandises. Hurry up!